गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं विजय आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूँ अपने चैनल में study with vijay sir में। दोस्तों आज हम लोग मैथ रीजन के चैप्टर को ना लेकर के स्पेशली जीके, ntpc और ग्रुप डी के बारे में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। हालांकि अदर एग्जाम्स के लिए भी ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो के साथ प्लीज़ बने रहें और कमेंट सेक्शन में इस बात का जरूर जिक्र करें दोस्तों कि ऑलरेडी इनमें 25 क्वेश्चंस में कितने क्वेश्चन के आंसर ऑलरेडी आपको पता था। तो शुरुआत करेंगे पहले क्वेश्चन की। दोस्तों पहला क्वेश्चन दिया है कि मानव शरीर का साधारण तापमान क्या होता है। तो पहला जो अल्टरनेटिव है दोस्तों इसमें दिया है 14.5 सेल्सियस। सेकंड अल्टरनेटिव की बात करेंगे 36.9 सेल्सियस, सी अल्टरनेटिव 98.4 सेल्सियस और डी अल्टरनेटिव 82.4 फ़ारेनहाइट है। तो जो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों वो बी अल्टरनेटिव होगा, क्योंकि यहाँ पर 36.9 सेल्सियस राइट आंसर होगा। कभी-कभी यहाँ पर क्वेश्चन में दोस्तों 37 सेल्सियस देगा, वो भी हमारा राइट आंसर होगा। अगर फ़ारेनहाइट में पूछता है दोस्तों तो 98.4 फ़ारेनहाइट करके होता है। अगर केल्विन की बात किया जाएगा दोस्तों तो 310 केल्विन होता है मानव का बॉडी का जो टेम्परेचर होता है। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन हुआ। अब हम सेकंड क्वेश्चन की अगर बात करेंगे तो यहाँ पर दिया गया है कि एक नक्षत्र का रंग निर्भर करता है दोस्तों। तो पहला अल्टरनेटिव है सूर्य की दूरी पर, दूसरा है त्रिज्या पर, तीसरा है घनत्व पर और जो चौथा है पृष्ठीय ताप पर। तो जिसका राइट आंसर होगा वो डी अल्टरनेटिव होगा, पृष्ठीय तनाव पर निर्भर करता है। अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर थर्ड की, सॉरी यहाँ पर दिया गया है कि महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम क्या था दोस्तों। तो यहाँ पर आपको ऑलरेडी पता है, सिंपल क्वेश्चन है, चेतक था, ए बी अल्टरनेटिव सेकंड आपका राइट आंसर होगा। अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर की। तो हमारे चंद्रमा का चक्कर लगाने वाला पहला उपग्रह कौन सा था। हालांकि चंद्रयान यहाँ पर लूना फर्स्ट की अगर बात किया जाएगा दोस्तों तो 1959 में इसको भेजा गया था, लेकिन ये सफल परीक्षण इसका पूरा ना हो हुआ था 1966, मतलब उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में लूना 10 को जब भेजा गया तो वो पूरी तरह से ये कृत्रिम उपग्रह था जिससे पूरी सफलता के साथ ये सक्सेस हुआ था। तो जो राइट आंसर होगा वो लूना 10 होगा, बी सेकंड नंबर का। तो इस तरह से हमने दो फोर क्वेश्चन को कवर किया। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की अगर बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ दिया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है मृत व्यक्ति का स्मारक नहीं है। तो बीबी का मकबरा, ताजमहल, चार मीनार और यहाँ भी मकबरा का वर्ड दिया, तो ये सारे नहीं होंगे दोस्तों। जो राइट आंसर होगा वो चार मीनार, मतलब तीसरा अल्टरनेटिव इज राइट आंसर. अगर सिक्स नंबर की क्वेश्चन की बात करेंगे सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा होगा, तो वो ऑलरेडी आपको पता है कि ये सिंपल क्वेश्चन ऑस्ट्रेलिया सबसे छोटा महाद्वीप माना जाता है। तो इस तरह से हमने सिक्स क्वेश्चन को डिस्कस किया। सातवें क्वेश्चन की अगर बात करेंगे दोस्तों तो बौद्ध गुफाओं के लिए प्रसिद्ध कार्ला जो है किस राज्य में स्थित है। तो ये पहला अल्टरनेटिव महाराष्ट्र, दूसरा उत्तर प्रदेश, तीसरा उत्तराखंड और चौथा दिया मध्य प्रदेश। जो इसका राइट आंसर होगा वो अल्टरनेटिव फर्स्ट होगा, महाराष्ट्र इज राइट आंसर. अगर क्वेश्चन नंबर हम एट की बात करेंगे दोस्तों तो पृथ्वी का आकार कैसा है। यहाँ पर फर्स्ट जो विकल्प दिया गया है कि पूर्ण गोलार्ध दिया है, दूसरा दिया है अधिकांशतः चपटा दिया है, तो तीसरा दिया है कि पूर्ण गोल, और जो चौथा दिया है चपटा गोल दिया है। तो जो राइट आंसर होगा वो अल्टरनेटिव फोर हमारा राइट आंसर होगा। अगर हम क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करेंगे, थर्मोस्कोप का आविष्कार के मतलब किसे माना जाता है दोस्तों? तो ये आपका सिंपल क्वेश्चन है, Galileo first alternative right answer हमारा होगा। अगर क्वेश्चन नंबर हम टेन की बात करेंगे, पाकिस्तान में थार रेगिस्तान से जुड़ा रेगिस्तान को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों थार रेगिस्तान से लगा हुआ पाक का रेगिस्तान जो क्षेत्र है उसको हम जो है चोलिस्तान के नाम से जाना जाता है। इसका राइट आंसर सेकंड नंबर होगा। ये गोभी और सारे विकल्प आपके रंग होंगे, गलत होगा। तो अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन की, ऑक्टोपस का ब्लड कैसा होता है, उसका ब्लड का रंग कैसे होता है दोस्तों? तो ये हमारा जो क्वेश्चन है ग्यारह नंबर का, इसका जो राइट आंसर होगा वो नीला रंग का होगा, ना तो रेड होगा दोस्तों, ना गुलाबी होगा, ना तो काला होगा। जो उसका राइट आंसर होगा वो नीला होगा। बारह नंबर क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे दोस्तों, तो यहाँ पर दिया है कि पृथ्वी पर जल चक्र को शक्ति प्राप्त होती है, कहाँ से प्राप्त होती है? तो ये राइट आंसर इसका जो होगा वो सूर्य से होती है। हालांकि यहाँ पर अल्टरनेटिव पहला दिया है, पवन से होता है, चंद्रमा से होता है, सूर्य से होता है, पृथ्वी से होता है। जो राइट आंसर होगा वो सूर्य है। इस तरह दोस्तों तेरह नंबर के क्वेश्चन की अगर बात करेंगे, जीवन की मूलभूत इकाई क्या होती है? तो पहला विकल्प दिया गया है दोस्तों कोशिका, दूसरा अंग, तीसरा ऊतक और नाभि। जो इसका राइट आंसर होगा वो कोशिका होगा दोस्तों राइट आंसर, क्योंकि यहाँ पर जीवन की मूलभूत इकाई कोशिका होती है दोस्तों। यह वनस्पति और जो है जंतु दोनों में मौजूद होता है। तो राइट आंसर हमारा ए होगा। अगर हम फोर्टीन नंबर के क्वेश्चन की बात करेंगे तो दुनिया में बोली जाने वाली दूसरी सबसे बड़ी भाषा कौन सी है दोस्तों? तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो सेकंड होगा, स्पेनिश होगा। हालांकि यहाँ पर बताना चाहेंगे कि जो मंदारिन या चीनी होता है दोस्तों वो एक अरब उन्नीस करोड़ लगभग लोग बोलते हैं। और सेकंड बात करेंगे तो स्पेनिश होता है चौवालीस करोड़ प्लस समथिंग और करके। और थर्ड नंबर पर अंग्रेजी आती है दोस्तों जो तैंतीस करोड़ प्लस समथिंग करके हैं। और चौथे नंबर पर जो लैंग्वेज आता है वो हिंदी है, छब्बीस करोड़ प्लस समथिंग करके। तो हमारा इस तरह से जो है फोर्टीन क्वेश्चन कवर किया। अब हम बात करेंगे फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन की, निम्नलिखित नृत्यों में से कह रहा कि किस में एकल नृत्य होता है, मतलब कि वन पर्सन द्वारा ये जो है यह किया जाता है। तो जो इसमें दिया है कुचिपुड़ा, भरतनाट्यम, मोहिनीअट्टम और उड़ीसी। तो ये जो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों वो हमारा भरतनाट्यम होगा, क्योंकि ये जो है तमिलनाडु का लोक नृत्य है, ये एक वन पर्सन के द्वारा किया जाता है। तो इस तरह से हमने फिफ्टीन क्वेश्चन कवर किया। अब हम बात करेंगे सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन की। दोस्तों यहाँ पर शहीद दिवस कब मनाया जाता है? बारह जनवरी पहला विकल्प, दूसरा है तीस जनवरी, आठ मार्च और जो है आठ मई को। तो जो राइट आंसर होगा वो तीस जनवरी हमारा राइट आंसर होगा।
होगा। अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की। कह रहा है इटली का मुद्रा का नाम क्या है दोस्तों? तो यहाँ पर जो इसका राइट आंसर होगा वो लीरा करके जो डी अल्टरनेटिव है वो हमारा राइट आंसर होगा, क्योंकि यहाँ पर एन की बात करेंगे तो जापान की है दोस्तों, और यहाँ पर रियाल की बात किया जाएगा तो सऊदी अरब और जो है ईरान का माना जाता है इस तरह से। तो अठारह नंबर क्वेश्चन की अगर बात करेंगे तो सबसे पहले पहिए जो है किससे बनाए गए थे? रबर से बनाए गए थे कि कांच से, कि लकड़ी से, लोहे से? तो जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो लकड़ी हमारा राइट आंसर होगा इस तरह से। उन्नीस नंबर की क्वेश्चन की अगर बात करेंगे दोस्तों तो जवाहर सुरंग किस प्राकृतिक दर्रे के नाम से जाना जाता है? नंबर वन दिया है कि पीर पंजाल दर्रा दिया है, बुंदेल पीर पंजाल दिया, जो सी अल्टरनेटिव दिया है बनिहाल दर्रा दिया है दोस्तों, और डी अल्टरनेटिव दिया है शिपकिला। तो जो इसका राइट आंसर होगा बनिहाल दर्रा होगा जो जम्मू कश्मीर में है। C alternative is right answer. अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर बीस की। तो यहाँ पर जो दिया गया है क्वेश्चन नंबर बीस दोस्तों, वो कह रहा है कि उकाई परियोजना किस नदी पर बनाया गया। तो पहला अल्टरनेटिव ताप्ती नदी, दूसरा सतलज और तीसरा माही और चौथा है गोदावरी। तो जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो फर्स्ट अल्टरनेटिव होगा, उकाई परियोजना ताप्ती नदी पर बनाया गया है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों तो जो यहाँ पर महान सम्राट अशोक किस वंश से रिलेटेड है? पहला विकल्प है मौर्य वंश, दूसरा गुलाम वंश, तीसरा गुप्त वंश और चौथा है चोल वंश। जो राइट आंसर होगा वो फर्स्ट अल्टरनेटिव होगा मौर्य वंश। अगर क्वेश्चन नंबर हम बाईस की बात करेंगे तो यहाँ पर राम की यह किस राज्य का जो है लोक नृत्य है? जैसा कि आपको पता है दोस्तों, एक लोक नृत्य होता है, एक शास्त्रीय नृत्य होता है। तो लोक नृत्य की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर जो पहला विकल्प है हरियाणा, दूसरा केरला, बिहार, मध्य प्रदेश। जो इसका राइट आंसर होगा वो सी, मतलब तीसरा होगा बिहार इज राइट आंसर. अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर तेईस की। यहाँ पर एन ए सी एल किसका रासायनिक सूत्र है? तो यहाँ पर एकदम सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों, ये नमक का ऑलरेडी को पता है। तो राइट आंसर ये तीसरा होगा। चौबीस नंबर क्वेश्चन की अगर बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर दिया है कि निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से जो है किनमें केसर की खेती होती है। तो जो अगर भारत की बात करेंगे तो यहाँ पर पहला अल्टरनेटिव जम्मू जम्मू और कश्मीर दिया है, दूसरा जो है उत्तर प्रदेश, असम और सिक्किम। राइट आंसर जो होगा वो जम्मू कश्मीर होगा। मतलब दोस्तों यहाँ पर ही केसर की केसर की खेती होती है, अदर प्लेसेस पे नहीं होती। क्वेश्चन नंबर हम पच्चीस और लास्ट की बात करेंगे तो निम्नलिखित में से किस रंगीन प्रकाश का आवृत सबसे कम होता है? तो जो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों वो अल्टरनेटिव जो है हमारा थर्ड होगा, मतलब तीसरा होगा, लाल का सबसे कम होता है। दोस्तों हमने 25 क्वेश्चन आपके क्वेश्चंस को जिक्र किया। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों।